लोगों को मजबूर करता है मुझे एंट्री दिलाने के लिए। Shanti is a very positive character और बहुत ही स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है। आ, शांति का किरदार वो है, एक पारिवारिक औरत है, रश्मि शर्मा मैम, क्योंकि मैं उनके साथ काम करना चाहती थी।
suhagan में एक नई एंट्री हुई है और वो कोई और नहीं बल्कि है नीलू जी, सबकी प्रिय नीलू जी, जिनको लोग हमेशा पर्दे पर देखना चाहते हैं। So congratulations Neelu ji.
Thank you very much. और मेरे दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप ही लोगों का जो प्यार है लोगों को मजबूर करता है मुझे एंट्री दिलाने के लिए।
सबसे पहले बताइए, दिन पर दिन आपका हॉटनेस कैसे बढ़ता है?
हॉटनेस तो इसलिए बढ़ता है क्योंकि मेरे बाजू में हॉट हॉट पीपल्स खड़े होते हैं। <laughs>
That's so nice. So किस तरह का किरदार है ये शांति का, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो? सो, थोड़ा उसके बारे में मुझे बताइए।
आ, शांति का किरदार वो है, एक पारिवारिक औरत है और जिसके पति की डेथ होने के बाद जो घर में प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है अपने बच्चों को लेकर के, तो वो एक समय ऐसा आता है जहाँ अलग हो जाती है, स्टेप ले लेती कि मैं अब और बर्दाश्त नहीं करूँगी, मेरी बेटी की बेइज्जती, मेरी बेइज्जती, मेरे पति नहीं है तो क्या हुआ, मेरी भी कोई इज्जत है, आत्मसम्मान है। और उसके बाद एक समय ऐसा आता है कि उसके बेटे को यहाँ बुलाया जाता है और वो परेशान हो जाती है कि मेरा बेटा कहाँ है, और ढूंढते ढूंढते कोइंसिडेंस वो इसी घर में पहुँचती है जहाँ उसका बेटा है और उसको सारी चीज़ें याद आती है और उसे ऐसा लगता है कि इस घर से मुझे धक्के मार के जब निकाला गया था, अब मैं इस घर में कदम नहीं रखूँगी। तो वो कुछ ऐसी चीज़ें चल रही है। और Shanti is a very positive character और बहुत ही स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है, परिवार को जोड़ना जानती है। लेकिन फैमिलीज़ में पांच उंगलियां एक तरह की नहीं होती हैं, चटपटी होती है, जैसे चाट में पानीपुरी, भेलपुरी, दहीपुरी, रगड़ा पेटी सब कुछ होता है, तो वैसे ही किरदार भी है। बट टीम बहुत ही प्यारी है, suhagan टीम। और मैं जब यहाँ फर्स्ट डे I तो मुझे ऐसा लगा ही नहीं कि मेरा फर्स्ट डे है ऑफ शूट का, बट मतलब पूरा एकदम फैमिली एटमॉस्फेयर था और director sir, Pawan sir, Seema ma'am, सभी बहुत कंफर्टेबल थे। And I really want to thank Rashmi Sharma ma'am and Rashmi Sharma production. उन्होंने फर्स्ट टाइम मुझे लिया है and I was really expecting to work with her, but क्योंकि काम चल रहा था और मैं बीच में जा नहीं पाती थी, क्योंकि मैं थोड़ी उसूलों की पक्की हूँ, किसी का काम लिया है तो मैं बीच में नहीं कभी छोड़ती, तो कुछ ऐसे इंसिडेंट्स बने, but really thank you, at last मैं आ गई for giving me a beautiful entry.
Look काफ़ी क्लासी लग रहा है, तो मुझे लगता है कि क्लास भी मेंटेन होगा आपके कैरेक्टर में।
नहीं, क्लासी लुक तो ज़रूर है पर कैरेक्टर तो एकदम देसी है।
बढ़िया बढ़िया।
<laughs>
uh, क्या खींच लाया इस कैरेक्टर के लिए आपके लिए स्पेशली?
सबसे पहले तो प्रोडक्शन रश्मि शर्मा मैम, क्योंकि मैं उनके साथ काम करना चाहती थी। Second the character Shanti Devi, it was a very positive character. और आफ्टर भाबो, Uh, मुझे ये कैरेक्टर फर्स्ट टाइम मिल रहा है because काफ़ी नटखट, चुलबुली, बहुत सारी चीज़ें, बहुत नौटंकी की है मैंने, और एक पॉजिटिव कैरेक्टर, स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर थोड़ा सा रिलाई कर रहा था उस कैरेक्टर को। भाबोसा is Babosha, but Shanti Devi भी कुछ तो कहीं खड़ी रह सकती है। <laughs>
I am sure कि कुछ नया ट्विस्ट भी आएगा शांति देवी के आने के बाद।
हाँ, नेचुरली ट्विस्ट तो आना ही है और ट्विस्ट आ भी चुका है और हम सीन कर रहे हैं उस ट्विस्ट का, लेकिन मैं नहीं बताऊंगी, आप ऑन एयर देखिएगा।
ओके।
<laughs>
भाबो से मुझे याद आया, मुझे लगता है आपकी भाबो की और संध्या की जो रे एंट्री तो मैं नहीं बोलूँगी, कम बैक नहीं है, बट एक छोटे से गैप के बाद आपका गैप नहीं हुआ लेकिन संध्या का एक गैप हुआ है छोटा सा, और दोनों लोग एक ही साथ वापस आ रहे हैं, ये क्या है?
देखिए, ये तो प्यार है, दिल की राह है। आप देख लीजिए, संध्या भी सेम चैनल एंड नीलू भी सेम चैनल, तो ये कोइंसिडेंस है। देखिए, प्रोडक्शन दोनों अलग अलग है, बट ये शायद ऊपर वाले की इच्छा या उनकी मर्ज़ी और शायद आप लोगों का प्यार जो दोनों सास और बहू को एक ही चैनल पर खींच लाया।
आपने शो का प्रोमो देखा दीपिका के?
मैंने देखा है, मैंने उसे विश भी किया है, क्योंकि हमारी अभी भी बात होती ही रहती है और वो बिल्कुल मेरी बेटी जैसी ही है और मैं तो चाहती हूँ कि वो बहुत आगे बढ़े। वो बहुत अच्छी एक्ट्रेस है। बस यही है कि लोग समझ नहीं पाते हैं उस चीज़ को, बाकी she is really beautiful human being और मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं उसके शो के लिए। मंगल और लक्ष्मी बहुत आगे बढ़े।
भाबो का कैरेक्टर नीलू जी के लिए और संध्या का कैरेक्टर दीपिका के लिए, ये दोनों ऐसे कैरेक्टर हैं जो ऐसे जुड़ चुके हैं। अगर आपका नाम ले तो भाबो तुरंत दिमाग में आ जाता है, deepika singh का नाम ले तो संध्या राठी तुरंत नाम आ जाती है। आपको क्या लगता है कुछ ऐसा जुड़ा हुआ है इससे और लोग भूल नहीं पाते हैं अभी?
देखिए, मैं इसमें क्या कहूँ, जब मैंने ये शो लिया था, मेरा फर्स्ट शो था, टेलीविज़न में मेरी फर्स्ट एंट्री थी, मुझे खुद भी उम्मीद नहीं थी कि शायद ये कैरेक्टर यहाँ तक पहुँच पाएगा। ये पूरी टीम की मेहनत है, शशि सुमित प्रोडक्शन की मेहनत है, शशि मैम की मेहनत है कि उस कैरेक्टर भाबू को यहाँ तक पहुँचाया, आइकॉन तक पहुँचाया, क्योंकि उन्होंने इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मुझे दी। चीज़ें बन जाती है और पूरी टीम का सपोर्ट होता है। मेरे जितने कैरेक्टर्स थे उसमें मीना, छवि, एमिली, मोहित, विक्रम और सबसे प्यारा बेटा मेरा सूरज। <laughs> तो ये सारी चीज़ थी, सारी टीम्स थी, ये चीज़ें बन जाती हैं। मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, अगर मैं चाहूँ कि मैं ये कर लूँ तो कभी नहीं हो पाएगा। चीज़ें बन जाती हैं और मैं तो चाहती हूँ अगर आप दिल से करते हैं, सारी टीम मिल के काम करती है तो चीज़ें कामयाब होती है। ये मैंने देखा है।
सूरज गायब हो गए, बाकी सब दिखते रहते हैं कभी, लेकिन सूरज नहीं दिखते।
देखो क्या है, सूरज को मैंने कहा बेटा शादी कर लो, दो बच्चे पैदा कर लो, फैमिली प्लानिंग कर लो और उसके बाद आराम से रहो। <laughs>
एक और शो आ रहा है नीलू जी, आंख मिचौली करके, और उसका जब हम देखते हैं ना तो सीधा हमें दिया और बाती हमकी याद आती है। आपने देखा है वो शो?
हाँ जी, बिल्कुल देखा है मैंने, और मैं आँख मिचोली के लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं दूंगी। आँख मिचोली वाकई बहुत ही अच्छा शो है और हमें पुराने दिनों की याद दिलाता है।
पर ऐसा लगता है कि आपके शो से इंस्पायर है।
बिल्कुल, हमारे शो से क्यों, वो हमसे भी इंस्पायर है। <laughs>
किस तरह के चेंजेस आप देख रही हैं टेलीविज़न ट्रेंड में फ्रॉम जब आपने दिया और बाती किया था तब से और अब तक?
देखिए, जब हम दिया और बातें ही कर रहे थे तब थोड़ा सा ठहराव था सीन्स में, और आज थोड़ा बहुत क्विक हो गया है क्योंकि इतने चैनल्स, ओ टी टी प्लेटफॉर्म आ गए कि लोग वेट नहीं कर पाते कि क्या होगा। तो we have to be little quick, थोड़ा सा फास्ट रहना पड़ता है। बट फिर भी आज कई शोज़ ऐसे हैं जहां थोड़ा सा ठहराव है, तो ऐसा कुछ नहीं है, टेलीविज़न कभी नहीं हटेगा, लोगों के घर में रहेगा, लोगों के दिल में रहेगा, क्योंकि लोग बहुत प्यार करते हैं।
आपका ओ टी टी के बारे में क्या राय है?
देखिए, मैं भी देखती हूँ, ओ टी टी चैनल्स देखती हूँ, अच्छी स्टोरीज़ आ रही हैं, अच्छे सब्जेक्ट्स आ रहे हैं इसमें। बट जो लोगों को घर की बातों की आदत है ना, चुगलियाँ करने की आदत है ना, तो क्या है ना, पेट भरा रहेगा ना, खाली नहीं हो पाता ना, कहाँ जाके खाली करें, तो वो चीज़ें, जो चीज़ है ना, वो मिस होती हैं। तो ये तो कभी बंद नहीं होगा, ये ऐसे ही रहेगा।
चलिए Neelu ji, thank you so much and all the very best.
Thank you very much. Hi, this is Neelu और आप मुझे zoom पर देख रहे हैं और साथ में है चेतना, मेरी प्यारी। <laughs>
Thank you, thank you so much.